घर पर ही शतावरी यानी एस्परगस का पाउडर बहुत ही आसानी से बनाया जा सकता है। ये वाली एस्परगस हमने अपने terrace garden से हार्वेस्ट करी थी। विंटर के समय एस्परगस यानी शतावरी का प्लांट डोरमेंसी में चला जाता है और उसकी कंडीशन कुछ इस तरीके से हो जाती है। तब आप उसमें से अपनी शतावरी को हार्वेस्ट कर सकते हो। शतावरी जो होती है, इसकी एक जड़ रहती है जो कि निकालने के बाद कुछ ऐसी थी। इसको जो था तीन चार दिन के लिए हमने अपने टेरेस में ही छोड़ दिया था ताकि इसकी सारी मिट्टी अच्छे से झड़ जाए। फिर इसमें से जो थोड़ी सी मोटी मोटी सी शतावरी यानी एस्परगस के ये ट्यूबर्स थे, इनको मैंने निकाल लिया। इसको डायरेक्ट ऐसे यूज़ नहीं करते हैं। फ्रेंड्स, मैं हूँ विजया और आप देख रहे हो Vijaya's Creative Garden. इसको जो है बन, पाउडर बनाने के लिए सबसे पहले आपको बॉईल करना होगा। प्रेशर कुकर में भी बॉईल कर सकते हैं, लेकिन हम आपको दिखाना चाहते हैं कम्प्लीटली, तो इसलिए मैं अपने इस कढ़ाई में यूज़ में इसको बॉईल करूँगी। तो पानी डाल दिया है और एस्परगस को, शतावरी को उबाल देंगे। अच्छी तरीके से उबालना होगा दोस्तों। ये कब रेडी हो जाएगी इसको पहचानने का तरीका ये है कि इसमें से निकाल करके एक शतावरी को चेक करना होगा। प्रेशर कुकर में आप करोगे तो एक दो सीटी में ये कुक हो जाती है, जैसे आलू या शकरकंदी हम लोग बॉईल करते हैं ना, सेम तरीके से। तो इसमें से मैंने एक निकाली और ये देखिए इसका छिलका छील रहे हैं, तो जैसे आलू के छिलके उतरते हैं सेम तरीके से ये निकल रहे हैं। तो इसका मतलब ये रेडी हो गई है। चलिए अब इसको छान लेते हैं। छानने के बाद इसका जो पानी बचेगा दोस्तों वो बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, उसको फेंकिएगा नहीं, ठंडा करके उसको अपने प्लांट्स में दे सकते हैं। तो इसको जो है छील लिया जाए सारा, जैसे आलू छीलते हैं सेम तरीके से छिलते हैं। इसके बीच में दोस्तों काटेंगे तो एक ये देखिए थ्रेड टाइप का, धागा टाइप का रहेगा मोटा सा, तो इसको तो निकाल लें पहले ही जब ज़्यादा बेटर है, क्योंकि दोस्तों ये अगर अभी आप नहीं निकालोगे सूखने के बाद थोड़ा सा जब इसको पीसते हैं तो दिक्कत होती है, तो इसलिए इसको बहुत ही आसानी से आप निकाल सकते हो। इसको जो है चाहो तो आप पहले ही अभी छोटे-छोटे टुकड़े भी कर सकते हैं, ज़्यादा आसानी से हो जाएगा काम आपका। इसको धूप में सुखाएंगे, क्योंकि जब हम वीडियो बना रहे थे तो ठंडक बहुत तेज़ थी, तो इसको सूखने में पूरे पाँच दिन लग गए थे। देखिए इसमें से ऐसी आवाज़ आ रही है, तो इसका मतलब पाँच दिन में ये सूख गई है। गर्मियों में तो ये दो तीन दिन में ही सूख जाएगा पूरी तरीके से। तो इसका पाउडर बनाने के लिए चाहे तो इमाम दस्ते का यूज़ करें कहिए या फिर खल्लड़ मूसर का, और मिक्सी में भी पीस सकते हैं। मिक्सी में पीसने के लिए हमने पहले छोटे-छोटे से टुकड़े कर लिए थे, फिर पीसा। क्योंकि शतावरी का जो बेसिक नेचर होता है उसमें मिठास रहती है, तो इस चक्कर में जब मिक्सी की उसने गर्माहट पाई तो जो मिठास के कारण वो चिपकने लगी कुछ इस तरीके से। लेकिन इसको अभी हाथ से अलग-अलग कर सकते हैं। मैंने इसको टेस्ट करा है, बॉईल किया था तब भी टेस्ट करा, अभी भी इसका चूर्ण भी टेस्ट करा है। तो जो टेस्ट करने में इसका स्वाद आता है वो दोस्तों पहले तो मिठास आती है और बाद में हल्का सा कड़वापन सा आता है। तो मुझे तो देखिए कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं हुआ, लेकिन फिर भी हम ये कहेंगे कि एक बार आप यूज़ करने से पहले किसी जानकार की सलाह ज़रूर ले लीजिएगा, क्योंकि हम जो है गार्डनिंग का चैनल चलाते हैं तो हम हेल्थ वाइज आपको एडवाइस बहुत ज़्यादा नहीं कर सकते हैं। ये ज़रूर जानते हैं कि इसके हेल्थ बेनिफिट बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन हर आदमी की प्रकृति अलग-अलग तरीके से होती है, इसलिए चीज़ें भी उसको अलग तरीके से असर करती हैं। फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।